देविंद्र फर्णवीश जी, भारत सरकार में मंत्री, भाई राउ साहिब दानवे जी, हमारे वरिष्ट रयोगी और यहां के प्रभारी, भाई भुपिंद्र यादव जी, जो राज्यसभा में हमारे साथी हैं, और राष्ट्रिय महामंत्री हैं। कारे करना सुतना है कि महिला प्लीज जाउना का जरा थोड़ खाली बसा, खाली बसा, महिला खाली बसा जाई और बसा, इकर्चे कारे करते को ने जाउना का, श्री बबन राउ लोडिकाजी, मंत्री महराष्ट्र सरकार, श्री अतुल साग, मंत्री महराष्ट्र सरकार, डॉक् प्रदेश के उपाध्यक्ष, डॉक्टर श्री सुर्जीत सिंग ठाकुर जी, प्रदेश महमंत्री, श्री मनोज पागार कर जी, प्रदेश के सचिव, संतोष पाटिल दानवे जी विधायक, नारायन कुंचे जी विधायक, यहां सम्मानित मंच, और इतनी बड़ी संख्या मे इकत्र आये, देवियों और सज्जनों, मित्रों और मेरे मीडिया के साथी, प्रिंट मीडिया और इलक्रोनिक मीडिया के साथी, आज जनादेश यात्रा में, महा जनादेश यात्रा में, आप सब लोग इतनी बड़ी संख्या में यहां शामिल हुए, और आपने हमारे यश पुष्ष्ष्वी मुक्यमंत्री देविंद्र फणनवीज जी का व्याख्यान सुना और उनको आशिरवाद देना अपने तै किया इसके लिए सबसे पहले तो जो मैं उस्सा आप लोगों में देख रहा हूं उस उस्सा के माध्यम से मैं कह सकता हूं कि आपने श्री पिंद्र फणनवीज जी को अपना महादेश जनादेश एक तरफा दे दिया है और उनको आपका समर्थन मिल चुका है मित्रों जब हम जनादेश की बात करने यहां आए हैं तो हम छत्रपती महाजीर राजशिवाजी की वीर भूमी पर मुझे आने का सौभागे मिला है मुझे सौराज के जागरन के लिए लोकमाने तिलक की भूमी पर आने का सौभागे मिला है मुझे सामाजिक जागरन के लिए जोतिबा फुले के भूमी पर पुन्य भूमी पर आने का सौभागे मिला है और मुझे सम्विधान के रचैता और सम्विधान का शासन लाने वाले समता युक्ष ऐसे डॉक्टर भीम राव अंबेटकर की भूमी पर आने का सौभाग्य मिला है मैं महराष्टर की भूमी को नत्मस्तक होता हुआ आप से यह निवेदन करने आया हूँ कि हम सब लोग मिलकर महराष्टर के विकास में इस जनादेश महा यात्रा को और महा जनादेश यात्रा को अब सफलता पूरवक आगे बढ़ाएंगे और आपका आशिरवाद मिलेगा ऐ ऐसा मेरा विश्वास है मित्रों जब हम जनादेश की बात कर रहे हैं तो मैं कहना चाहूंगा कि सम्मानिय मोदी जी ने देश में देश की राजनितिक संस्कृति को बदलने का प्रयास ही नहीं किया बलकि देश के राजनितिक संस्कृति को बदल डाला और जब मैं महराश्ट्र की बात करता हूँ तो मैं यह कहना चाहता हूँ कि देवेंद्र फर्णवीस ने महराश्ट्र की छवी को भी बदल करके रख दिया है जिसको हमको समझना चाहिए आधरनी मोदी जी ने जब हम कहते हैं कि देश की राजनीती की छवी बदल दी तो इसका मतलब है कि देश में इस से पहले मोदी जी के शासन से पहले जिस तरीके की राजनीती चल रही थी अपीजमेंट की राजनीती तुष्टी करन की राजनीती ब्रश्टा चार की राजनीती अनाचार की राजनीती, सत्ता में बैट करके अपने लोगों को सत्ता से जोड करके देखने की राजनीती, सत्ता का उप्योग करते हुए अपने लोगों को बढ़ाने की राजनीती, इन सारी राजनीती को समात करके देश में ब्रश्टा चार मुक्त शासन आदर्नियमोदी ज खड़ा किया यही नहीं दुनिया में भारत को अगर किसी ने स्थान दिया और भारत को उचाईयों पर ले जाने का किसी को सौभाग्य जिस ने दिया वो और कोई नहीं हमारे आधर्णियन नरेंद्र मोधी हैं जिनों ने इसको पूरा करके दिया और मैं अगर महराष्ट की बात करूँ तो यह आपके हमारे लाडले देविंद्र फर्णवीस हैं जिनोंने भरष्टा चार युक्त महराष्ट की चवी बदल करके भरष्टा चार मुक्त महराष्ट की चवी को स्थापित किया इसको हमको समझना चाहिए और इतना ही नहीं इन उन्होंने विकास को आगे बढ़ाया और विकास को आगे बढ़ाने के साथ साथ आप लोगों का विश्वास भी जीता इसको भी हमको ध्यान में रखना चाहिए मित्रों जब मैं यहां आया हूँ और जब मैं बोधी जी के छवी के बारे में और संस्कृति के बदलाओं के बारे में चर्चा कर रहा हूँ तो धारा 370 जो हम सब लोग यहां बैठे लोग अपने बच्पन से एक नारे लगाते थे एक देश में दो नीशान, दो विधान, दो संविधान, दो प्रधान नहीं चलेंगे नहीं चलेंगे इस नारे को सही माइने में सही तरीके से संविधान के दरिश्टी से रखते हुए आज मोदी जी ने बता दिया कि एक देश में एक निशान, एक विधान, एक सम्विधान और एक प्रधान होगा इस बात को स्थापित करके रख दिया दारा तीन सो सत्तर हम सब के लिए बहुत ही हर्ष का विशे है आदरनी अमिश शाजी ने एक ही दिन में एक ही राज्य सभा के सेशन में और एक ही लोग सभा के सेशन में सुबह सत्र शुरू हुआ और साम तक धारा तीन सो सत्तर हटेगी या पैथिस ए हटेगा हमने सोचा था कि ये हटेगा की नहीं हटेगा इसके बारे में भी संभावना एकम थी लेकिन आप ने तो यहाँ पर बम ही फोड़ दिया सारा धारा 370 ही समाप कर दिया ये गुलाम नभी अवाजाद का उस समय का स्टेटमेंट है लेकिन बित्रो मैं दो बाते बताना चाहता हूँ एक तो ये बताना चाहता हूँ कि धारा 370 बहुत लोगों को मालूम नहीं है जम्मू कश्मीर में कोई हमारा हरिजन भाई दलित भाई चुनाओं में खड़ा नहीं हो सकता था क्योंकि वहाँ आरक्षन की सीठी नहीं थी न लोक सभा में न राज्य सभा कोई दलित का रिजर्वेशन नहीं था कोई हमारे आदिवासी भाईयों के लिए एस्थी का रिजर्वेशन नहीं था आप बताईए क्या इस तरीके से हम चल सकते थे चलना चाहिए था क्या हमारे दलित भाईयों को वहाँ से मले बनने का अधिकार नहीं है सतर साल में ये अधिकार उनसे वंचित रखा गया आज धारा तीनसो सतर समाप्त हुई है परी सीमन होगा डी लिमिटेशन होगी और स्थी की भी सीटे बरकरार होगी जम्मू कश्मीर की असेंबली में और लोग सभा में इसको हमको समझना चाहिए उसी तरीके से स्थी की सीटे जम्मू कश्मीर में कोई स्थी की सीट नहीं थी न लोग सभा में न विधान सभा में उस स्थी की सीट भी परी सीमन के बाद स्थापित होगी और हमारे वहां के गुजर भाई, बकरवाल भाई उनको भी अब विधान सभा में और लोग सभा में आने का मौका मिलेगा ये धारा 370 के समापती से सम्भव हो पाया है वेस्ट पाकिस्तान से आए हुए लोग पश्चिमी पाकिस्तान से आए हुए लोग जिनको हम रेफ्यूजी कहते थे जो आज यहां बस गए जिनको हमारे लोगों ने बसाया उन में से दो लोग भारत के प्रधान मंत्री भी बन गए इंद्र कुमार गुजराल और डॉक्टर मन्मोहन सिंग दो भारत के प्रधान मंत्री ऐसे बने जो वेस्ट पाकिस्तान से आये थे और भारत में रहकर भारत के प्रधान मंत्री बने और हमारे लाल कृष्ण अडवानी जी उप प्रधान मंत्री बने जो वेस्ट पाकिस्तान स जम्मू कश्मीर में आकर के बसे उनको जम्मू कश्मीर का सम्विधान धारा 370 के तहब काउंसिलर भी बनने का अधिकार नहीं देता था काउंसिलर भी बनने का अधिकार नहीं देता था बताओ यह अन्याय था की नहीं था सतर साल से वेस्ट पाकिस्तान से आके हाँ बस गए लेकिन काउंसिलर बनने का भी अधिकार नहीं था अब धारा तीन सो सतर के माध्यम से उनको ये अधिकार मिल गया कि वो काउंसिलर भी बन सकते है मैं दुख के साथ बताना चाहता हूँ जो हमारे सवाई कर्मचारी बालमी की भाई जम्मू कश्मीर में बस गए उनको जो सर्टिफिकेट मिलता था वो नौकरी सिर्फ सवाई कर्मचारी का कर सकते थे उसके अलावा उनको कोई भी जम्मू कश्मीर में सरकारी नौकरी करने का अधिकार नहीं था भारत के सम्विधान से, भारत के संसत के अधिकार से 108 कानून पास हुए थे, 108 कानून ये कानून सारे देश में लागू होते थे लेकिन जम्मू कश्मीर की धर्ती पर ये कानून लागू नहीं होते थे आज धारा 370 हट गई 108 के 8 कानून अब चम्मू कश्मीर की विधर्ती पर लगेंगे और वहाँ पर भी आम आदमी को उसका लाब मिल सकेगा इस तरीके की परिस्थिती खड़ी हुए ये हमको समझना चाहिए और मित्रों कॉंग्रेस वाले जो राजनितिक विरोत कर रहे हैं वो वोट बैंक की राजनिती कर रहे हैं वो वोटों को ध्यान में रख करके करें देश इत्में नहीं रख रहे हैं आज राहूल गांधी को ये स्टेट्मेंट देना पड़ा कि जम्मू कश्मीर हमारा आंतरिक मामला है इसमें हम अंत्रिक विशे है इसमें बाहर वालों को पढ़ने की जरूरत नहीं है ये कहने में उसको इतने दिन क्यों लग गए ये कहने में उसको इतने दिन इसलिए लग गए क्योंकि वोट बैंक की राजनीती कर रहे थे देश को सरवर पर इमान करके राजनीती नहीं कर रहे थे इसको हमको समझना चाहिए और उनको आज ये स्टेटमेंट मालूम है क्यों देना पड़ा ये इसलिए देना पड़ा कि पाकिस्तान ने जो UNO में अपील की है उस अपील में राहुल गांधी के स्टेटमेंट को डाला है यानि पाकिस्तान राहुल गांधी राहुल गांधी पाकिस्तान की भाषा बोले ये जब सामने आया तब जाकर के उन्होंने इस्टेटमेंट दी है हमको समझना चाहिए कि देश हित में धारा 370 की समाप्ती और जम्मू कश्मीर की भाईयों के लिए प्रधान मंत्री जी का दिल अमिशाजी का दिल घाटी के लोगों का विकास उनको मुक्यधारा में जोड़ना वहां इन्वेस्मेंट करके विकास को लाना ये हमारा करतव्य है और इसको हम कटी मद है लेकिन कॉंग्रेस जो कहती थी कि ये टेंपररी है टेंपररी है अगर इतना ही अच्छा था धारा 370 तो 70 साल तुमने राज किया तुमने उसको पर्मेनेट क्यों नहीं कर दिया आपने पर्मेनेट इसलिए नहीं किया क्योंकि आप भी जानते थे कि ये देश के हित में नहीं है सिर्फ ये था कि आप में 56 इंच का सीना नहीं था वो मोदी जी में था जिसने करके दिखा दिया यह हमको समझना चाहिए ट्रिपल तलाक का मामला बुपेंदर यादव जी बैठे हैं हमारे बहुत प्रकर वक्ता है राज्य समा में सारी बातों को भारीकियों से ट्रिपल तलाक का इन्होंने रखा ट्रिपल तलाक का कॉंग्रिस में विरोग क्यों किया तीन तलाक का विरोग क्यों किया सिर्फ इसलिए विरोग किया क्योंकि उनको वोट बैंक की राजनीती करनी थी एक समुधाय को जो देश हित में जब सुप्रीम कोट ने कह दिया तो उसके बाद तो सब लोग उसमें जुड़ जाना चाहिए था मोदी जी ने तीन तलाक पर जो हमारी मुस्लिम बेहनों पर एक तलवार लटकी हुई थी उससे निजाद दिलाई और हमेरी मुस्लिम बेहनों को मुख्य धारा में लाने का काम किया तो आदर्निय मोदी जी ने किया है इसको हमको ध्यान में रखना चाहिए और ये विशे किसी समुधाय से जुड़ा हुआ नहीं है ये विशे देश से जुड़ा हुए ये हमी थे ना जिसने सती प्रधा हमारे ही समाज में समाप्त की थी ये हमारे ही समाज था ना जिसने बाल विवा समाप्त किया थी ये हमारे ही समाज था ना जो कानून लाकर के दहेद प्रधा समाप्त की ये हमारा ही समाज था जिसने बेहनों को प्रॉपर्टी में बराबर का अधिकार मिले इसका कानून बनाने का काम भी हमारे लोगों नहीं किया था इसलिए समाज की कुरूतियों के खिलाफ लड़ना ये हमारा निश्चित रूप से जिम्मेवारी है जिस जिम्मेवारी को हम पूरा करने के लिए कटिबद हैं और उनको हम आगे बढ़ा रहे हैं मित्रों अगर हम इसके साथ साथ विश्यों के बारे में चर्चा करें तो जो विकास आदर्णिय मोदी जी के नित्रतों में हुआ है इस 75 दिनों के अंदर उसको भी हम कभी भूल नहीं सकते 75 दिनों के अंदर धारा 370 साफ त्रिप्रल तराग साफ प्रधान मंत्री किसान सम्मान मांधन योजना प्रधान मंत्री किसान पेंशन योजना प्रधान मंत्री सम्मान योगी पेंशन योजना ये सारी होजनाओं का अगर हम देखें एक तरफ हम किसान भाईयों के लिए बहुत से किसान निता पैदा हुए और किसान निता के नूर्ट में जाने गए लेकिन किसान के सम्मान के लिए मांधन देने का काम अगर किसी ने किया तो वो आदर्णिये प्रधान मंतरी श्री नरेंद्र मोधी जी ने किया जिन्होंने साल भर में साड़े चौदा करोड़ लोगों को छे हजार रुपे उनके किसान के किसान को बढ़ाने के लिए काम में लगाया इसको हमको ध्यान में रखना थोगी और हमने इसके लिए 87,000 करोड़ रुपे पेंशन मिले किसी ने भी आज तक हिम्मत नहीं की लेकिस साड़े 64 करोड़ किसानों को पेंशन मिले और 3,000 रुपे 60 साल की उमर के बाद मिले ये योजना अगर किसी ने चलाई और इसको 75 दिन के अंदर अगर जिसको फैसला कर दिया वो प्रधान मंतरी श्री नरेंद्र मोधी जी ने कर दिया हमको ध्यान में रखना चाहिए लगबग तीन करोड छोटे व्यापारी खुत्रे व्यापारी ट्रेडर्स उनको पेंशन मिलनी चाहिए इस काम को अगर किसी ने हाथ में लिया तो वो प्रधान मंतरी श्री नरेंद्र मोधी जी ने लिया और उनके सम्मान के लिए पेंशन योजना साथ साल की उमर में तीन हजार रुपे पेंशन मिले ऐसे तीन करोड छोटे दुकानदारों को उन्होंने ये इंतजाम किया जिसको हमको ध्यान में रखना चाहिए ऐसी विशेश योजनाओं को हम लोगोंने आगे बढ़ाने का प्रयास किया अगर हम उगजला योजना की बात करें आठ करोड महिलाओं को गैस का किनेक्शन महराश्टर में 41 लाख बेहनों को गैस का किनेक्शन अगर हम उजला योजनाओं की बात करें तो LED बल्ज करोडों के हिसाब से लोगों को लगाने के हम लोगोंने सौभाग लिए हम लोगोंने इसको का प्रावधान किया उसी तरीके से अगर हम बात करें महिलाओं की तो महिलाओं के लिए नारी तु नराइनी के तहट हर महिला को सेल्फ हेल्फ ग्रूप की महिला को पांच हजार रुपए का ओवरड्राफ देने का प्रावधान किया और हर सेल्फ हेल्फ ग्रूप को एक लाख रुपए लोन लेने का प्रावधान प्रधान मंतरी श्री नरेंद्र मोधी जी ने किया ये है विमन इंपावर्मेंट महिला शक्ती और महिला शक्ती को शक्ती देना ये काम प्रधान मंतरी मोधी जी ने इन 75 दिनों के अंदर कर दिया जिसको हमको ध्यान में रखना चाहिए विकास की अनेक गाथाएं हैं विकास की अनेक कारिक्रम हैं जिनको नीचे तक पहुँचाने का काम आदर्णिय प्रधानमंत्री जी ने किया है और उसको हमको जमीन पर ले जाने का काम हम सब लोगों ने करना है यह आपसे मैं निविदन करने आया मित्रों अगर हम आयुश्मान भारत की बात करें जो आदर्णिय मोदी जी ने दिया दस करोड़ चोहत्तर लाख परिवार पच्पन करोड़ लोग अब पच्पन करोड़ लोगों का मतलब आप समझ सकते हैं कि भारत की कम से कम 40 प्रतिशत की आबादी को 5 लाख रुपए का एन्वल कवरिज और 23 सितंबर को इस कारिकरम को शुरू किया आज 34 लाख लोगों ने इसका लाब उठा लिया 6,100 करोड़ रुपए हॉस्पिटल्स को दिये जा चुके हैं और 34 लाख लोगों की जाने बचा ही जा चुकी है यह है आईश्मान भारत जिसको हमको समझना चाहिए मैं जब स्वास्तमंत्री था तो मैं जब अंतराश्ट्रिय फोरूम वर्ल्ड हेल्थ असेमली में जाया करता था तो भारत इंडिया लिखा होता है आई और अलफेबिडिकल ओर्डर से हमको बिलकुल पीछे बैठने का मौका मिलता था जब मैं 2018 में वर्ल्ड हेल्थ असेमली में गया तो वर्ल्ड हेल्थ असेमली के डॉक्टर ट्रेज्रोज जो वहां के डिरेक्टर जेनरल है उन्होंने कहा मिस्टर नडड़ कम फावड वर्ल्ड वांट्स तो नो मोदी जी जी आयुश्मान भारत and everybody should replicate this is मोदी and this is आयुश्मान भारत कहा नडड़ आप आगे आओ दुनिया को बताओ कि आयुश्मान भारत क्या है दुनिया जानना चाहती है और दुनिया इसको फॉलो करे भारत ने लीड ली है यह बात आयुश्मान भारत के बारे में कही है इसलिए मित्रों मोदी जी ने देश की संस्कृति को बदल दिया देश की राजनितिक संस्कृति को बदल दिया आम गरीब आत्मी के लिए काम करने वाली सरकार गरीब पिछडा वंचित दलित जो विकास के पाइदान में सबसे पीछे खड़ा है उसको मुक्यधारा में लाने का काम आदरनी मोदी जी ने किया वैसे ही हमारे देविंद्र फर्नवीज जी ने महराष्ट की छवी बदलने का काम जैसे मैंने का वो क्यर दिखाया है महराष्ट की छवी क्या थी पात साल पहले ब्रश्टाचार और महराष्ट ये दोनों प्रयायवाची बन गए थी इरिगेशन में घोटाला हाउसिंग सोसाइटी में घोटाला सड़क में घोटाला पानी में घोटाला हर जगा घोटाला ही घोटाला और आज पांच साल की सरकार में ब्रश्टाचार मुक्त महराष्ट और विकास युक्त महराष्ट देवेंद्र फण मısीजी ने बना करके दिया आपको जानकारी है शिक्षा में आज महाराष्ट तीसरे स्थान पर खड़ा है स्वास्त में महाराष्ट छटे स्थान पर खड़ा था आज महाराष्ट तीसरे स्थान पर आकर के खड़ा हो गया है और यही विकास की गती रही तो पहला स्थान लेने में महाराष्ट पीछे नहीं रहेगा ये मेरा विश्वास है आपका जनादेश शाई अगर हम विकास की बात करें तो सबसे पहला एम्स All Indian Show of Medical Sciences मोधी जी ने देवेंद्र फंडवीजी के कहने पर नाकपुर में All Indian Show of Medical Sciences दिया तो नाकपुर को दिया इसको भी हमको ध्यान में रखना चाहिए बिल्डिंग बन रही है आठ शो बिस्त्रों का All Indian Show of Medical Sciences बन रहा है हमने Medical Colleges की जड़ी लगा दी सुपर स्पेशालिटी ब्लॉक की जड़ी लगा दी कैंसर सेंटर की जड़ी लगा दी आपने जहां जहां बोला हमने वहां कैंसर सेंटर दिया आपने जहां बोला वहां सुपर स्पेशालिटी ब्लॉक बुक्तिया और आपने जहां बोला वहां Medical College भी खोला इसको भी हमको ध्यान में रखना चाहिए मैं आज जालना में आया हूँ यहां पानी की समस्या रहती हम जानते हैं लेकिन पानी की समस्या पर राजडिती करने वाले राजडिता तो बहुत मिले समाधान करने वाले नहीं मिले यह देवेंद्र फड़नवीज जी की सरकार है जिसने वाटर ग्रिड बना करके और 438 किलो मीटर की अंडर ग्रांड पाइप की मंजूरी दे करके पाइप लगा करके उनको भी पानी देने का इंतजाम को आगे बढ़ाने का काम किया यही नहीं ड्राइपोर्ट ड्राइपोर्ट को आपने जो जिसका काम लगबग 70% पूरा हो गया है वह भी विकास में जालना में एक अपनी कहानी कहेगा उसको हमको ध्यान में रखना चाहिए यही नहीं जालना तो लैंड अफ सीड्स है बीज की नगरी है बीज का स्थान है अगर उसमें भी इंवेस्मेंट हुई है तो वह इंवेस्मेंट आदरनियर हमारे छोटे भाई देवेंदर फणनवीज जी के नेतरतों में हुई है और 180 करोर रुपे की इंवेस्मेंट सिर्फ सीड के दृष्टी से की जा रही है जिसको हमको ध्यान में रखना चाहिए इसलिए मित्रों योजनाओं की अगर मैं बात करूँ तो एक पर एक योजनाओं को आगे बढ़ाने का काम देविंद्र जी ने किया है और इस इलाके को विकास को आगे बढ़ाने का काम किया है मैं आज के शुप दिन पर मैं विपक्ष पर कुछ बोलूँ इसकी कोई आवशक्ता नहीं है लेकिन हाँ इतना जरूर बोलना चाहूंगा कि जिन लोगों ने चाचा भतीजे की राजमीती की भाई भतीजा वाद की राजमीती की ब्रश्टा चार की राजमीती की जिन पर F.I.R. दर्ज होना हाई कोट में तै कर दिया कि इन पर F.I.R. दर्ज हो जाए आधे नेता बेल पर हैं और आधे बेनेता जेल के रास्ते पर है ये स्थिती आज आकर के विपक्ष की खड़ी हो गई है मैं अगर ये कहूं कि उनका एक तरीके से देश के प्रती जो कमिटमेंट होना चाहिए था वो नहीं दिखता है तो कोई अतिशोक्ति नहीं होगी है हम कहते हैं नेशन फर्स पा 30 Next Nation Lost आप उनके तरीके देख लीए उनकी योजनाय देख लीजे उनकी कमिटमेंट देख लीजे उनके स्टैंड को देख लीजे हर बात पर आपको ध्यान में आएगा कि राजनीती पहले है देश के प्रती क्या आवशक्ता है ये बाद में आती है इसको हमको समझना विश्वास और विकास, आपने दिया है, उसको आगे बढ़ाएंगे, ऐसा मुझे पूरा विश्वास है, आपने महाजनादेश यात्रा को आशिरवाद दिया, इसके लिए आपका धन्यवाद, जालना का विकास, महाराश्टर का विकास, देविंद्र जी और भारतिय पाइटी भी महराश्ट्र सरकार के साथ कंदे से कंदा मिला कर यहां के लोगों के विकास में अपना योगदान करेगी इनी शब्दों के साथ बहुत-बहुत धन्यवाद जै भारत जै महराश्ट्र जै भिवानी अधरणी अभुपेंद्र यादो जी आपलिया सरवां से